आज की ये Recipe बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही लाजवाब है और बनाना तो बहुत ही आसान है। कभी-कभी ऐसा होता है ना, सब्ज़ी खाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता तो कुछ अलग बनाने का मन करता है। तो जी हाँ, ये बेसन का Kadi Badi नहीं है, ये चना दाल का बहुत ही स्वादिष्ट बड़ी बनाया हुआ है जो कि बनाना बहुत ही आसान है। तो स्वागत है बुलबुल किचन में, बिना देर किए चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करना क्या है, तो चना दाल को मैंने दो घंटों के लिए भिगो के रखा हुआ था, तो इसका पानी निकाल लिया है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आपको जितना बनाना हो। तो मैंने ये लगभग 100 ग्राम के करीब चना दाल लिया था, इसे भिगो के इस तरह से पानी नि-, निकाल के अब इसे मिक्सी के जार में डाल के इसे एक बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, इसका बस दरदरा पेस्ट बनाना है। बारीक पेस्ट बनाने से ना उसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है। तो ध्यान रहे इसे पीसते समय ना ज़्यादा पानी का यूज़ ना करें, कोशिश करें बिना पानी का ही पीस लें। तो चलिए पीस के लाते हैं। तो ये देखिए पीसने के बाद ये इस तरह से बन जाता है। मैंने पानी बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। तो ये देखिए बिल्कुल सही इसका पेस्ट बन के आया है और हल्का दरदरा है। तो ये ना इसका पकौड़ा बहुत ही अच्छा बनता है। तो चलिए इसे बड़ा सा मिक्सिंग बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसमें कि हम फेंट सके। तो अब इसमें चुटकी भर हींग डाल देते हैं। हींग का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, ज़रूर डालें। आधा चम्मच के करीब हल्दी डाल देते हैं, इससे कलर अच्छा आता है। और आधा चम्मच खरा जीरा और नमक आधा चम्मच के करीब डालना है। बस इसे अच्छे से फेंट लेना है। तो इसको ना ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं है, बहुत जल्दी ही ये बहुत अच्छे से इस तरह से हल्का हो जाता है। तो ये देखिए जी, ये डो बहुत ही अच्छे से फेंट चुके हैं ना। तो अभी ये देखने में बहुत ही हल्का हल्का लग रहा है। तो चेक कर लेते हैं कि ये जो है पकौड़ा के लिए बना है कि नहीं। तो इसे पानी में डालने के बाद जब चेक करेंगे ना तो ये ऊपर आ जाएगा। ये देखिए आ गया ना। तो अब ये जो डो है बिल्कुल ही रेडी है पकौड़ा बनने के लिए। तो चलिए इधर गैस पे तेल भी गर्म हो चुका है। तो सरसों तेल में पकौड़ा जो है ना बहुत ही अच्छा बनता है, तो इसलिए सरसों तेल में ही बनाएं। अब इससे क्या करना है, छोटा-छोटा जो है पकौड़े बना लेना है। वैसे साइज़ आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आप इसे थोड़ा बड़ा भी बना सकते हैं और ऑयल आप इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैं ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि इसके बाद ना ये ऑयल बच जाता है तो फिर वो कोई काम का नहीं रहता। तो बस थोड़ा-थोड़ा करके दो या तीन बार में सारे पकौड़े मैं तल लूँगी। तो ये देखिए अब इसे क्या करना है, अलट पलट देना है बहुत ही सावधानी से, नहीं तो ये फिर जो है आपस में चिपक जाएंगे, इसीलिए धीरे-धीरे इसे पलटना है। तो ये देखिए कलर कितना सुंदर होके आया है ना। तो बस हमें ऐसा ही चाहिए, तो सारे निकाल लेते हैं, है ना मज़ेदार। तो चलिए एक बार और बना लेते हैं। तो ये देखिए जी, और ये पकौड़ा ना खाने में बहुत ही मज़ा आता है। ऐसे भी इसे चाट मसाला छिड़क के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बन के आता है। तो ये हमारा पकौड़ा बन चुका है। तो चलिए मसाला रेडी कर लेते हैं। तो एक चम्मच मैंने खरा धनिया डाला है, एक चम्मच जीरा और डेढ़ चम्मच इसमें पीला सरसों डाल रही हूँ, इससे टेस्ट अच्छा आता है। और तीन से चार हरा मिर्च, आप चाहें तो इसकी जगह लाल मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। और इसे इस तरह से पीस लेना है, थोड़ा पानी डाल के। तो इधर कढ़ाई गर्म हो चुका था मेरा तो अब इसमें डाल देते हैं पानी। जी हाँ इसमें तड़का नहीं डालना है, जिसमें हमने बड़ी तला था ना, बस उसी में पानी डाल देना है। तो पानी मैंने लगभग डेढ़ से दो गिलास डाला है। अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच हल्दी। तो हल्दी पहले डाल देना है और नमक तो नमक ध्यान रहे, नमक बड़ी में भी हमने डाला है, इसलिए ज़्यादा ना डालें। नमक और हल्दी डालने के बाद इसमें एक उबाल आने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये देखिए, एक उबाल आ चुका है ना तो अब इसमें डाल देते हैं मसाला जो हमने मिक्सी में पीसा हुआ था। तो बस मसाला डालने के बाद इसमें फिर से एक उबाल आने देते हैं। तो इस कड़ी बड़ी में ना मसाला को भुना नहीं जाता है, इसका टेस्ट ऐसे ही बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए जी, इसमें उबाल आ चुका है। तो अब इसमें डाल देते हैं, जितने भी हमने पकौड़े तले हुए थे वो सारे डाल देते हैं। तो बस ध्यान रहे, उबाल आने के बाद ही पकौड़ा डालें, नहीं तो फिर पकौड़ा जो है ना वो टूट टूट जाएँगे। तो पकौड़ा डालने के बाद इसमें एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए जी, इसे मीडियम लो फ्लेम पे ही रखेंगे, हाई पे नहीं रखना है। तो एक उबाल आने तक उससे पहले क्या करते हैं, मैंने थोड़ा सा जो है डो बचा के रखा हुआ था तो इसमें पानी मिला के ना उसमें ग्रेवी में डाल देते हैं। इससे क्या होगा कि आपका ग्रेवी थोड़ा सा मोटा हो जाएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो ये बेसन का जो है डो में पानी मिला के डालने के बाद पाँच मिनट इसे पकाएँगे। इस देखिए जी, पाँच मिनट होने के बाद ये Kadi Badi हमारा रेडी हो चुका है, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बन के आया। तो गैस को ऑफ़ कर देते हैं। चलिए अब तड़का रेडी कर लेते हैं। तो मैंने दो चम्मच सरसों का तेल, आधा चम्मच जीरा, एक खरा लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता और चुटकी भर मैंने इसमें काश्मीरी लाल मिर्च डाला है ताकि जो है छौंक का कलर थोड़ा अच्छा आए। तो ये छौंक हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए अब डाल देते हैं Kadi Badi में। तो देखिए जी, लग रहा है ना बहुत ही मज़ेदार। तो इसे डालने के बाद ये जो Kadi Badi है इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चलिए ये देखिए सर्व करते हैं। तो ऐसे में ना एक भी हमारा जो है पकौड़ा बिल्कुल भी नहीं टूटा है, है ना मज़ेदार। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। तो इसे राइस के साथ खाने में ना बहुत ही मज़ा आता है। तो गर्मा गर्म राइस के साथ ये चना दाल का Kadi Badi खाइए, टेस्ट लाजवाब लगता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चना दाल से बना ये Kadi Badi का Recipe कैसा लगा ज़रूर बताइए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।